डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल dj Sir पर। आज का ये वीडियो class-12th के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं नागरिक शास्त्र के महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की श्रृंखला के बारे में। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला को, जिसमें कि पांच महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल किए गए हैं। और जितने भी आपके अर्धवार्षिक इस समय परीक्षाएं बीती हैं कई संस्थाओं के, तो वहाँ पर इन प्रश्नों को देखा गया है जो कि हमारे द्वारा भी छूट गया है। तो इसको मैं फिर से अब देखिए हम लोग इसका कर रहे हैं अध्ययन। तो इसमें हम लोग का पहला प्रश्न है महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है यह। पहली दुनिया का क्या अर्थ है? या तो ये पूछे प्रथम विश्व का क्या अर्थ है, या पूछे पहली दुनिया का क्या अर्थ है, तो दोनों के लिए आप यही उत्तर लिखिएगा, बहुत ही सटीक है और इंपॉर्टेंट है। डेनियल ने पहली दुनिया को उच्च आय वाले औद्योगिक देशों से मिलकर परिभाषित किया है। डेनियल ने देखिए इसको परिभाषित किया हुआ था। डेनियल ने पहली दुनिया को उच्च आय वाले औद्योगिक देशों से मिलकर परिभाषित किया गया है। अगर सामान्यतः हम लोग बात करें पहली दुनिया के बारे में, तो देखिए सामान्यतः पहली दुनिया के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसे हम लोग यूएसए भी कहते हैं, और पश्चिमी यूरोप के आधुनिक औद्योगिक पूंजीवादी देश के रूप में परिभाषित किया गया है। यानी पहली दुनिया मुख्य रूप से अगर बात किया जाए तो संयुक्त राज्य अमेरिका का वर्चस्व ज़्यादा रहा है इसमें, जिसे हम लोग यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका कहते हैं, यूएसए, और इसमें मुख्य रूप से पश्चिमी यूरोप के देशों को शामिल किया गया है, जहां पर आधुनिक औद्योगिक और पूंजीवादी पहले से ही बहुत विस्तृत रूप पर थी। तो इनका जो नाम दिया गया, इन्हें पहली दुनिया का नाम दिया गया। अब आइए हम लोग बात करते हैं कि दूसरी दुनिया का क्या अर्थ है। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा हम लोग का प्रश्न है, दूसरी दुनिया का क्या अर्थ है? उत्तर जो इसका हो जाएगा, 6 नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को पूर्वी यूरोप के देश सोवियत संघ में आ गए थे। देखिए पश्चिमी यूरोप की बात हो रही है, यूएसए के साथ गया है, लेकिन जबकि पूर्वी यूरोप के जो देश हैं वो सोवियत संघ में आ गए थे। इन देशों की राजनीतिक व सामाजिक प्रणाली को सोवियत प्रणाली की तर्ज पर ढाला गया था। यानी यहाँ का जो राजनीतिक और सामाजिक जो समाज बन गया था वो सोवियत प्रणाली या सोवियत संघ की तर्ज पर बना दिया गया था। तो मुख्य रूप से इसे दूसरी दुनिया का देश हम लोग कहेंगे। इन देशों को दूसरी दुनिया का देश कहा जाता है या द्वितीय देश कहते हैं हम लोग, ठीक है, जिसमें, अ, द-, द्वितीय देश, जिसमें मुख्यतः चीन हो गया, क्यूबा हो गया तथा सोवियत संघ की बात हो गई तथा उनके सहयोगियों को द्वितीय विश्व कहते हैं। द्वितीय विश्व पूछे आपसे क्या होता है या दूसरी दुनिया क्या अर्थ है, तो यदि आप इतना लिखते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही पर्याप्त होगा। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला बढ़ती है तीसरे प्रश्न की ओर, लेकिन तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लें। और मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़ें। ग्रुप व्हाट्सएप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। यदि इस ग्रुप से जुड़ते हैं तो आपकी तैयारी और बेहतर होगी। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगने वाला है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये ऑनलाइन स्टडी का एक मुहिम है जिसमें आप लोगों के समर्थन की ज़रूरत है।
तीसरे प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं, यूएसएसआर का विस्तृत रूप बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यूएसएसआर का विस्तृत रूप, रूप बताइए। तो चलिए आइए देखते हैं हम लोग यूएसएसआर का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है। इसका जो पूरा नाम हो जाएगा, पूरा फुल फॉर्म हो जाएगा union of Soviet socialist republican. फिर से एक बार सुन लीजिए, union of Soviet socialist republicans जो है इसका पूरा विस्तृत रूप हो जाएगा यूएसएसआर का, जैसा जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, सोवियत संघ या समाजवादी गणराज्य। तो इसका हिंदी नाम हो जाएगा क्या, हिंदी में अगर इस विस्तृत रूप बताना होगा हम लोग को, सोवियत संघ समाजवादी गणराज्य ही यूएसएसआर का जो हिंदी रूपांतरण होता है। आइए देखते हैं हम लोग महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला को, चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न, चौथा हम लोग का प्रश्न है, छोटे देशों को महाशक्ति में शामिल होने से क्या लाभ है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जो छोटे महाशक्तियों के बारे में जैसे बात होती है, सोवियत संघ की बात होती है या यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की बात होती है, यूएसए और रूस की बात होती है, तो जिससे ये दो महाशक्तियाँ हैं, तो इसमें अगर छोटे देश शामिल होते हैं तो उनको क्या लाभ होता है। तो देखिए इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बहुत ही सटीक है। छोटे देशों को महाशक्तियों में शामिल होने से समानता, समानता उन्हें सुरक्षा का वादा मिलता है। समानता उन्हें देखा जाए तो सुरक्षा को उन्हें वादा मिलता है कि चलिए ठीक है भाई, कोई छोटी कंट्री है बड़े कंट्री के साथ जुड़ी हुई है, बड़ी महाशक्ति के साथ, तो उन्हें एक सुरक्षा का वादा मिलता है कि अगर कोई भी अगर आतंकी हमला होता है, नक्सलाइट हमला होता है, या तो अगर कोई आर्थिक कमजोरी आती है तो इन रूप में, या कभी विवाद होता है कुछ अन्य देशों के साथ, तो ये महाशक्तियाँ हमारे साथ तैयार रहेंगी, खड़ी रहेंगी। उसके अलावा आर्थिक मदद होगा, अगर कभी उनके यहाँ कोई ऐसी चीज़ें आ गई जो कि परेशान कर रही हैं, जैसे अचानक आपातकाल कोई आ गया, भुखमरी आ गई, या तो वहाँ पर जैसे सुनामी आ गया, जैसे कोई बड़े आपदाएं आ गई, तो आपदाओं में इनको आर्थिक मदद मिलता है। सैन्य सहायता में फ़ायदा मिलता है। अचानक इनके यहाँ अगर कोई हमला हो गया तो इनको इन महाशक्तियों के द्वारा सैन्य सहायता भी फ़ायदा प्राप्त होता है। और साथ ही साथ सबसे महत्वपूर्ण चीज़ हो गई, हथियार वगैरह जो होते हैं ये इनको आसानी से इन देशों से मिल जाते हैं। यही वजह है कि छोटे जो, जो देश हैं वो महाशक्तियों में शामिल हो, होना चाहते हैं या उनसे इनको यह लाभ मिलता है, इसलिए यह मजबूरन ना चाहते हुए भी इन देशों के साथ जुड़ते हैं। बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर, और आज के इस श्रृंखला का हम लोग का आखिरी प्रश्न भी है। पांचवा हम लोग का प्रश्न है, 1960 के दशक में दोनों महाशक्तियों ने किन किन संधियों पर हस्ताक्षर किए। हस्ताक्षर देखिए, दो महाशक्तियां बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मैं बात जो कर रहा हूं सोवियत संघ की बात कर रहा हूं और संयुक्त राज्य अमेरिका की बात कर रहा हूं। ये दोनों महाशक्तियां 1960 के दशक में किन किन संधियों पर इन लोगों ने हस्ताक्षर किए हैं कि नहीं, इन इन चीज़ों पर हम लोग पाबंदी लगाएंगे। तो आइए देखते हैं इसके आंसर को। इसका जो उत्तर हो जाएगा, निम्न संधियों पर हस्ताक्षर किए गए। पहला देखिए महत्वपूर्ण चीज़ जो है, परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, कि जो अब परमाणु परीक्षण है वो कोई भी कंट्री परमाणु परीक्षण नहीं करेगी। तो ये इन लोगों ने, दोनों महाशक्तियों ने इस बात का शपथ लिया या हस्ताक्षर किया गया, संधि किए कि परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, ये पहली बात हो गई। दूसरी बात हो गई परमाणु अप्रसार संधि, और तीसरी इसमें महत्वपूर्ण चीज़ है परमाणु प्रक्षेपास्त्र परिसीमन संधि। तो ये तीन महत्वपूर्ण है जो कि परमाणु बम पर आधारित ही हैं। तो इन पर ये संधि बनाई गई है कि ये इतना विध्वंसक है, जैसे कि वहाँ पर जापान का जो शहर हिरोशिमा और नागासाकी प्रयोग किया गया था अमेरिका के द्वारा, तो उसमें देखा गया कितना बड़े पैमाने पर नरसंहार हुआ। तो उसके देखते, उसके प्रभाव को देखते हुए ही देखिए ये फैसला लिया गया कि नहीं, अब भले ही लोगों इन चीज़ों से संपन्न है, लेकिन इन संधियों के अंतर्गत ही कोई ऐसे कार्य या ऐसे कदम उठाएंगे जो किसी भी देशों के लिए उचित हो, मतलब उनके लिए जो हानिकारक ना हो या उनके लिए ये जो चीज़ें हैं वो पूरे विश्व के लिए नुकसानदायक हैं परमाणु संबंधी, तो इसलिए इन पर मुख्य रूप से इस प्रतिबंध को लगाया गया। तो ये थे पांच प्रश्न नागरिक शास्त्र के, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। अति लघु प्रश्नों में, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में यहाँ से आपको प्रश्न जरूर मिलेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप नंबर आपको दिया उसे भी जरूर सेव कर लें, नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात, इसे सेव करें और ज्वाइन हो जाएं और अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से अंजाम दें। Thanks for watching this video.